एक पत्र पढ़कर हमारी आँखों में भी आशु आए बड़ा विचित्र पत्र किसी ने सीहर वाटसप पर भेजा वो पत्र सीहर वाटसप से यहां आशिज जी के पास में भेजा गया हमने जो हमारे आशिज जी हैं उनके पास वो पत्र को जो पढ़ा तो उसमें बड़ा सुन्दर बात लिखिये थी उसको जिन्दगी में उतारीएगा कि मेरा शिव मेरा कुबरेश्वर महादेव मेरा महाकाल मेरा ओमकारेश्वर मिलजालपा महरानी मेरा राम मेरा कृष्ण त इसे साथ देता है उस पत्र में प्रमीला साहू बिलास्पूर से हैं आवासी नगर की रहने वाली हैं जिन्होंने वो पत्र लिखकर भेजा उन्होंने लिखकर भेजा गुरुजी मैं अपनी सारे परिवार सहली के साथ में कुबरिश्वर धाम तावड चड़ाने के लिए आई अब कुबरेश्वर धाम जब कावड चड़ाने के लिए मैं जब पहुची तो कुबरेश्वर धाम जब कावड के लिए हम पहुचे तो बहुत भीड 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 थी हम भी कावड लेकर चले और जाकर जब हमने कुबरेश्वर धाम पर मकारे करता चारों तरफ लगे थे कंकर शंकर के उनको हमें जल नहीं चड़ाते हुए हमने कावड उनको दी उन्होंने दोनों लोटे का जल दोनों पात्र का जल दोनों लोटे का जल शिव जी पे चड़ा दिया और हमारा लोटा हमको खाली करकर दे दिया पत्र में लिखा था मुझे बड़ा गुस्सा आया प्रमीला साहू बिलासपुर पत्र में लिखा उन्होंने हमें बहुत गुस्सा आया इतना गुस्सा आया कि हमने अपनी सहली से कहा मैं बारा सो रुपे खर्च करकर एक तो यहां आई और 1200 रुपे खर्च करकर पहुची और इतना धक्का खाया इतना धक्का खाने के बाद बाबा को जल चड़ाया और जल चड़ाने के बाद वो सीवर वाला माराज ने कहा था गुरुजी ने कहा था कि एक लोटे का थोड़ा सा जल अपने घर लेकर जाना और उसको अपने परिंडे के पास, संडे के पास एक कटोरी में उसको चड़ाना था, पर मेरा तो पूरा जल वहाँ चड़ गया, अब मेरे को जल नहीं मिला, मेरा तो बारा सो रुपे खर्च हो गया, इतना मेनत करी, इतनी दूर से आई, इतनी तकलीब होगी, और इतना मेला धेला में पहुची, उसके बाद भी मुझे जल नहीं मिला, और वो गुस्सा होकर, दोनों लोटे को वहीं पर पटक कर, गुरुजी, मैं वहीं पर पटक कर, और डंडा भी वहीं पटक कर, और मैं इस्टेशन चली गई, इस्टेशन गई मेरी सहलियों के साथ, मैं अपनी ग चड़ते से एक लड़का तिरपुंड लगाया हुआ, जिसके हाथ में जोला था, वो जोला देकर मेरे को कहता है, बहन जी, इसको पकड़ लो, मैं दो मिनिट अपने लड़के को उपर चड़ा लूँ, फिर मैं ये जोला ले लेता हूँ, वो जोला पकड़ा कर, नीचे तरे सान, ओपर से वो जोला दे गिया, अब गुरु जी क्या कहें, हमने अपनी सच सहलियों से कहा, फाल तू का बारा सो रुपे लग गया, और एक तो तरे सान अलग होगा, और पानी भी नहीं मिला, जो चड़ा हुआ, कटोरी में चड़ाना था, उसी और वाला महरा जोला तो मैंने का देख लिए उसका एड्रेस या कोई आईडी पुरूफ होगा तो भेज देंगे, जब जोले को खोला, तो गुरु जी उसमें जय महाकाल लिखा हुआ एक लाल कपड़ा था, उसमें बारा सो रुपे बंदे हुए थे, एक लोटे में पानी रखा हुआ था, एक पुष्टे के पास में पुष्टे पर, एक कागज पर पुष्टे पर एक लाइन लिखी हुई थी, तो अपने पिता से रूट कर क्यों जा रही है, बापिस जल्दी आना, बस वो लोटा और वो बारा सो रुपे प्राप जोगा, गुरु जी, किसको मालुम कि मैं मेरे बाबा ने जल्दी दिया, और वो बारा सो रूपे में बार बार बखानी थी, इसलिए बारा सो रूपे मेरे बाबा ने वापिस भेज दिया, मैं उस पत्र में लिखा में इस बारा सो रूपे का करूं क्या, तो प्रमीला जिदी, मेरा निवेदा ने उस बारा सो के तुमार नहीं छोड़ता बाप पिता कभी खाली नहीं छोड़ता